यहाँ पे जो एग्जॉस्ट है ये आपका साइड माउंटेड एग्जॉस्ट दे रखा है। एक बार मैं आपको आवाज़ सुना देता हूँ कैसा है। और यहाँ भी बाइक स्टार्ट कर देते हैं। Hello everyone, welcome back to my channel solo traveller, this is Ram your friend. और यहाँ पे मेरे सामने खड़ी है 160 सीसी की दो बाइक्स और दोनों ही नेकेड सेगमेंट की बाइक है। प्राइस रेंज भी काफ़ी ज़्यादा आसपास है, तो अगर मार्केट में आप 160 सीसी की कोई बाइक परचेस करना चाहते हो तो ये दो बाइक आपके ऑप्शन में ज़रूर आने वाली है। तो इनकेस कोई दुविधा है तो भाई उसके लिए मैं हूँ यहाँ पे, दुविधा आपकी सॉल्व करने वाला हूँ। तो एक है आपकी बजाज की Pulsar N160, Pulsar family से बिलोंग करती है, और दूसरी आपकी टीवीएस की Apache 160 2V। दोनों ही बाइक्स आपकी 2V engine के साथ में आती हैं। यहाँ पे जो पल्सर है 160 बोलते हैं, लेकिन 164.5 सीसी का इसका इंजन होता है। वहीं पे Apache में आपका 159.7 सीसी का इंजन होता है। तो थोड़ा सा सीसी जो इसका है वो ज़्यादा है, ऑलमोस्ट 5 सीसी के आसपास, बट उतना ज़्यादा डिफरेंस उससे नहीं आने वाला है। प्राइस की सबसे पहले बात बता देते हैं, क्योंकि भाई दोनों बाइकों को अगर कंपेयर कर रहे हैं तो आपके मन में तो ये होगा ना कि भाई कौन सी कितने की आ रही है। तो यहाँ पे जो वन एन वन सिक्सटी है ये आपकी one lakh seventy two thousand rupees के आसपास ऑन रोड आती है। बट इस समय फ्लिपकार्ट पे ज़बरदस्त ऑफर चल रहा है, वहाँ पे आप अपने डीलर भी सिलेक्ट कर सकते हो। और अगर आप लखनऊ से हो तो एस आर एम शोरूम जो आपका है लेखराज मेट्रो के नीचे, तो वहाँ पे ये बाइक आपकी अवेलेबल है, वहाँ से परचेस कर सकते हो। तो एक लाख बहत्तर हज़ार रुपये के आसपास ऑन रोड पड़ने वाली है। वहीं पे अगर आप Apache को परचेस करना चाहते हो तो ये आपकी एक लाख सत्तावन अट्ठावन हज़ार के आसपास पड़ने वाली, तो एक लाख साठ हज़ार के आसपास होने वाली है। तो बारह हज़ार रुपये का डिफरेंस है। Apache आपको बारह हज़ार रुपये कम में मिल जाएगी, वहाँ पे आपको बारह हज़ार रुपये ज़्यादा देना पड़ेगा। और इनकेस अगर आप ये Apache बाई करना चाहते हो तो आप टीवीएस क्रेसेंडो मोटर से खरीद सकते हो, उनके दो तीन आपके जो शोरूम से अवेलेबल है पूरे लखनऊ में। तो चलिए बात कर लेते हैं कि बारह हज़ार रुपये का जो डिफरेंस है उसमें क्या-क्या चीज़ें आपको मिलती हैं और कौन सी बाइक जो है वो ज़्यादा वैल्यू फॉर मनी होने वाली है। तो सबसे पहले इंजन की बात कर लेते हैं। तो जैसे मैंने बताया कि दोनों बाइक्स में सेम 160 सीसी के इंजन होते हैं। तो यहाँ पे आपको टू वी इंजन मिलने वाला है, air-cooled engine मिलने वाला है, ऐसे कोई लिक्विड कूल या ऑयल कूल टेक्नोलॉजी नहीं मिलने वाली, सिंपल इंजन है। बट पावर फिगर की बात अगर बता दूं तो 16 पीएस यानी 16 पीएस की पावर देता है और आपको 14.65 न्यूटन मीटर का टॉर्क देता है यहाँ पे। तो अच्छी पावर दे रहा है, अच्छा टॉर्क आपको यहाँ पे देखने को मिल जा रहा है। और ये सारी ही चीज़ें हैं, जैसे पावर आपकी जो है वो आपका 8750 rpm के आसपास देता है और जो टॉर्क है आपका ये आपका 6750 rpm पे देता है। तो अच्छे खासे मतलब मिड में आपको टॉर्क मिल जाता है। तो गियर भी बहुत ज़्यादा शिफ्ट नहीं करने वाले, 5 स्पीड गियर ट्रांसमिशन के साथ में आती है। और इंजन इसका बहुत ही ज़्यादा स्मूथ है, मतलब लिटरली इस बाइक को जब मैं पहली बार में चला रहा था तो मुझे लग रहा था मैं कोई होंडा की बाइक चला रहा हूँ। इस लेवल की रिफाइनमेंट आपको, इस लेवल की स्मूथनेस आपको बजाज की तरफ से यहाँ पे मिल रही थी। वहीं पे अगर मैं आपको Apache की तरफ ले चलता हूँ तो यहाँ पे भी आपको 160 सीसी का इंजन देखने को मिल जाता है। अच्छा इंजन है, सेम टू वी इंजन यहाँ पे भी देखने को मिल जाता है। air-cooled engine ये भी आपका 5 स्पीड गियर ट्रांसमिशन के साथ ये भी आता है। तो ये सारी चीज़ें सिमिलर हैं।
पावर यहाँ पे भी आपको 16.04 पीएस की मिलती है तो 0.04 पीएस की पावर ज़्यादा मिलती है, जो कि मुझे लगता है कि निग्लेजिबल है, उससे आपको बिल्कुल भी फ़र्क नहीं पता चलेगा। टॉर्क यहाँ पे थोड़ा सा कम मिलता है कि जैसा कि इसका जो इंजन था वो आपका पाँच सीसी के आसपास छोटा है तो यहाँ पे थोड़ा सा कम टॉर्क मिलता है, आपको 13.85 न्यूटन मीटर का टॉर्क मिलता है तो ऑलमोस्ट वन न्यूटन मीटर के टॉर्क का डिफरेंस आने वाला है। बट सिटी में आपको पता नहीं चलने वाला है, क्यों नहीं पता चलने वाला? क्योंकि Apache की जो ओवरऑल बॉडी है वो आपकी हल्की है। 138 किलोग्राम के आसपास है इसका वेट है। वहीं पे अगर आप एन को देखोगे तो यहाँ पे आपको 150 152 किलोग्राम के आसपास का वेट मिलने वाला है। तो आपकी थोड़ी भारी साइड में है तो वो जो वन न्यूटन मीटर का टॉर्क है वो उतना मतलब प्रैक्टिकल साइड में आप देखोगे तो आपको फ़र्क नहीं पता चलेगा। ऑलमोस्ट दोनों बाइक्स का जो है गियर रेशियो हो गया और कितने गियर्स चेंज करने वाले हैं, जो पावर फिगर है वो ऑलमोस्ट आपको सेम मिलने वाला है। हाँ Apache का इंजन जो है, अगर मैं स्मूथनेस की बात कर दूं तो वो एन जितना स्मूथ नहीं है, थोड़ा सा कम स्मूथ है, बट मुझे लगता है कि ज़्यादा रोबस्ट है। क्यों? क्योंकि मुझे लगता है आठ दस सालों से ये मार्केट में है आपकी टू और अभी तक इसके इंजन में ऐसी कोई ज़्यादा प्रॉब्लम नहीं आई, तो कहीं ना कहीं थोड़ी सी ज़्यादा ये आपको रिलायबल फील होगी। इसके अलावा फ्रंट में मैं अगर ले चलता हूँ तो यहाँ पे ले चलते हैं Apache में, तो यहाँ पे फ्रंट में आपका 17 इंच का एलॉय देखने को मिल जाता है। टायर सेगमेंट की बात कर लो तो 90 90 के सब सेगमेंट के टायर है, तो अच्छे खासे वाइट टायर मिल जा रहे हैं। और इसके अलावा डिस्क की बात कर लेता हूँ तो फ्रंट में आपको 270 mm के पेटल Disc ब्रेक देखने को मिल जाते हैं। यहाँ पे जो आपके डिस्क कैलिपर है उस पर कोई ब्रांड नेम मेंशन नहीं है, तो मेरे ख्याल से इनबिल्ट टी ने डेवलप किए होंगे या फिर किसी कंपनी से किए होंगे, बट इसका नाम वो अभी डिस्क्लोज नहीं करना चाहते। बट पेटल Disc ब्रेक है तो अच्छी खासी कूलिंग करते हैं डिस्क को और अच्छी आपको बाइट देखने को मिल जाती है। सिंगल चैनल के साथ आते हैं। यहाँ पे देखो सुपर मोटो एबीएस लिखा हुआ है। सुपर मोटो का मतलब क्या होता है कि जो पीछे वाला चैनल आपका टायर है, पीछे वाले टायर में जो ब्रेक्स होते हैं वहाँ पे एबीएस नहीं होती है, सिर्फ फ्रंट में आपको एबीएस मिलता है। तो ये आपका सिंगल चैनल एबीएस के साथ में आपको आती है। वहीं पर अगर मैं आपको एन की तरफ ले चलता हूं तो यहाँ पे जो फ्रंट का टायर है अगर आप देखोगे तो ये आपका 100 सेगमेंट का टायर देखने को मिल जाता है। तो ये वहाँ पे Apache से थोड़ा सा ज़्यादा वाइड टायर है। इसके अलावा जो डिस्क इसकी है ये आपकी 280 mm की डिस्क है, तो वहाँ से 10 mm ज़्यादा देखने को मिल जाती है। बट ओवरऑल जो ब्रेकिंग की परफॉर्मेंस वो सेम है, बट हाँ यहाँ पे आपको वाइड टायर मिलते हैं तो ग्रिप आपको थोड़ी सी ज़्यादा अच्छी मिलेगी रोड के ऊपर, तो ये कहीं ना कहीं बेनिफिशियल है। इसके अलावा यहाँ पे आपका ग्रीमिका के डिस्क कैलिपर देखने को मिल जाते हैं जो अच्छी खासी बाइट आपको प्रोवाइड कराते हैं। अगर मैं सस्पेंशन की बात कर लेता हूँ तो यहाँ पे आपको प्रॉपर यूएसडी सस्पेंशन देखने को मिल जाते हैं। गोल्डन कलर के सस्पेंशन बाइक को थोड़ा सा ज़्यादा बोल्ड लुक देते हैं, थोड़ी सी ज़्यादा जो आपकी बाइक है वो ज़्यादा प्रीमियम फील होती है और कॉर्नरिंग करते समय और रोड्स पे भी अच्छी खासी आपको जो स्टेबिलिटी है वो आपको देखने को मिल जाती है। वहीं पर अगर आप Apache की तरफ ले चलोगे तो यहाँ पर आपको कन्वेंशनल जो सस्पेंशन मिलते थे टेलीस्कोपिक, तो वो वाले सस्पेंशन मिलते हैं। काम इंडियन रोड्स पे काफ़ी ज़्यादा अच्छा करते हैं, लेकिन हाई स्पीड पे और कॉर्निंग में थोड़ी सी स्टेबिलिटी इशू आपको आ सकती है, क्योंकि थोड़े से ज़्यादा लूज़ होते हैं आपके ये। इसके अलावा जो सामने का फ्रंट का लुक है वो इसकी वजह से थोड़ी सी ज़्यादा पतली दिखती है बाइक। तो ये सारी चीज़ें हैं। बट यहाँ पे है कि आपको बारह हज़ार रुपये कम पैसे भी देखने देने को मिल रहे हैं यहाँ पे, तो उस हिसाब से ये थोड़े बहुत डिफरेंसेस हैं। फ्रंट की अगर हेडलाइट की तरफ मैं आपको ले चलूँगा तो ये आपकी थोड़ी सी बल्कि शेप में हेडलाइट आती है, फुली एलईडी हेडलाइट है। यहाँ पे आपके रिफ्लेक्टिव एलईडी लाइट्स लगी हुई हैं। इंडिकेटर्स जो हैं ये आपके, ये आपके थोड़े से देखने में मतलब हैलोजन वाले दे दिए गए हैं, ये भी एलईडी होते तो बहुत ही ज़्यादा अच्छा काम करते। इसके अलावा देखिए मैं ऑन करके दिखा देता हूँ हेडलाइट कैसा काम करती है। तो ये आपकी हेडलाइट है, तो ठीक ठाक थ्रो आपको मिल जाता है, दिन में उतना थ्रो का पता नहीं चलेगा। और ये आपका इसका हॉर्न है, यहाँ पे आपको डुअल हॉर्न देखने को मिल जाता है, तो हॉर्न जो है वो आपका अच्छा खासा लाउड देखने को मिल जाता है। वहीं पे अगर मैं आपको एन की तरफ ले चलता हूँ तो यहाँ पे थोड़ा सा ज़्यादा शार्प लुक देखने को मिल जाता है, थोड़ा सा ज़्यादा फ्यूचरिस्टिक लुक देखने को मिल जाता है। प्रोजेक्टर हेडलाइट देखने को मिल जाती है। इसका थ्रो हंड्रेड परसेंट है कि आपकी एलईडी लाइट से ज़्यादा अच्छा मिलने वाला है। क्यों? क्योंकि प्रोजेक्टर लाइट है। इसके अलावा यहाँ पे जो डी आर एल्स हैं ये भी पैलेट लाइट की तरह मिल जाते हैं, ये भी अच्छे हैं। और जो इंडिकेटर्स हैं ये भी आपको प्रॉपर एलईडी देखने को मिल जाता है। तो यहाँ पे फुल एलईडी का काम आपको देखने को मिल जाता है। इसको भी एक बार मैं ऑन करके लाइट आपको दिखा देता हूँ। तो ये इसकी लाइट्स हैं। इसके अलावा अगर मैं इसको ऑन करूँगा तो ये आपके डी आर एल्स जो हैं वो ऑन हो जाएंगे। एक मिनट, ये देखिए, ये मैंने इसको ऑन कर दिया है। तो ये देखिए, ये आपके डी आर एल्स ऑन हो गए हैं। तो अच्छे दिखते हैं, अच्छा खासा वर्क करते हैं। इसके अलावा मैं हॉर्न सुना देता हूँ आपको। तो यहाँ पे आपको सिंगल हॉर्न देखने को मिल जाता है, यहाँ साइड्स में आपका हॉर्न लगा हुआ है। तो थोड़ी सी Apache का जो हॉर्न है वो थोड़ा सा बेटर साउंड करता है, इसका हॉर्न थोड़ा सा छोटा है, बट स्टिल जो वर्क है वो आपका इजीली कंप्लीट हो जाएगा। अब ले चलते हो पेट्रोल टैंक की तरफ। तो यहाँ पे जो आपकी एन वन सिक्सटी है, यहाँ पे आपको फोर्टीन लीटर का पेट्रोल टैंक मिलता है, चौदह लीटर लीटर का पेट्रोल टैंक, जो कि काफ़ी ज़्यादा बड़ा पेट्रोल टैंक है। कंपनी बोलती है कि ये आपकी साठ के आसपास का माइलेज देगी, बट ऑन रोड आपको पचास के आसपास का माइलेज मिल जाता है। तो काफ़ी अच्छी रेंज आपको देखने को मिल जाती है। टैंक का शेप भी काफ़ी ज़्यादा अच्छा है। यहाँ पे आपका थ्री डी पल्सर का बैचिंग दे रखा है। इसके अलावा ये आपका साइड का काउल, यहाँ पे स्टिकरिंग है। तो ओवरऑल जो लुक्स हैं वो काफ़ी ज़्यादा इन्हेंस्ड है। इसके अलावा यहाँ पे आपका ये यूएसबी चार्जिंग पोर्ट भी दे रखा है, तो यहाँ पे आप इजीली चार्ज भी कर सकते हो। वहीं पे अगर मैं आपको टीवीएस की Apache की तरफ ले चलता हूँ तो यहाँ पे भी काफ़ी ज़्यादा मस्कुलर, काफ़ी ज़्यादा बोल्ड पेट्रोल टैंक देखने को मिल जाता है। यहाँ पे भागता हुआ घोड़ा है थ्री डी में, जो Apache की बैचिंग है। इसके अलावा इसका भी टैंक काफ़ी ज़्यादा बोल्ड लगता है, काफ़ी ज़्यादा अट्रैक्टिव लगता है। बट यहाँ पे जो साइज़ है ये आपका बारह लीटर का है। माइलेज ऑलमोस्ट आपको एन और आपकी Apache दोनों में ही 50 के आसपास ऑन रोड माइलेज मिल जाती है, 45 से 50 के बीच में। बट वहाँ पे दो लीटर ज़्यादा कैपेसिटी मिलती है, तो वहाँ पे ओवरऑल आपको जो रेंज है वो ज़्यादा मिलने वाली है। इसके अलावा ले चलता हूँ आपको मीटर की तरफ। तो यहाँ पे देखो, ये मैं मीटर ऑन कर रहा हूँ आपका।
तो ये है फुली डिजिटल मीटर है, लेकिन थोड़ा सा छोटा सा डिजिटल मीटर है आपका। यहाँ पे देखो हाई अपाचियन लिख के आ गया, काफ़ी ज़्यादा सेक्सी लिखता है। इसके अलावा यहाँ पे आपको देखो ये स्पोर्ट्स है, इसको मैं चेंज करता हूँ एक बार। तो यहाँ पे आपको मोड्स भी देखने को मिल जाते हैं। यहाँ पे आपका एक साइड में बटन दे रखा है, उससे देखो Rain मोड हो गया, Urban मोड हो गया और स्पोर्ट्स मोड हो गया, तो तीन मोड देखने को मिल जाते हैं। यहाँ पे आपका ब्लूटूथ कनेक्टिविटी है, साइड स्टैंड लगा हुआ है, गियर मिल जा रहा है देखने को, rpm मीटर मिल जा रहा है, स्पीडोमीटर मिल जा रहा है, टाइम शो कर रहा है, एवरेज शो कर रहा है, और यहाँ पे फ्यूल मीटर के साथ ओडोमीटर, ये सारी इन्फॉर्मेशन है। और मीटर को चलाने के लिए ये दो तीन स्विच यहाँ पे दे रखे हैं, तो देखो ये है और एक आपका एम का है। तो इनको अगर आप कर दो तो यहाँ पे लैप टाइमिंग देखने को मिल जाता है, हाई स्पीड मोड एवरेज हो गया, उसके अलावा और भी काफ़ी सारी इन्फॉर्मेशन देखने को मिल जाती है। बट यहाँ पे एक चीज़ है कि ये जो मीटर है थोड़ा सा ज़्यादा छोटा है, थोड़ा सा और बड़ा होता तो आपकी ओवरऑल जो प्रेजेंट होती वो ज़्यादा अच्छी लगती। आपको एक बार एन की तरफ ले चलता हूँ, तो यहाँ पे देख लो, यहाँ पे जो मीटर है वो थोड़ा सा ज़्यादा बड़ा देखने को मिल जाता है। इसको डिस्प्ले जो है ये थोड़ा, मतलब मुझे लगता है कि Apache से थोड़ा सा बेटर इसका डिस्प्ले देखने में लगता है और इन्फॉर्मेशन भी ज़्यादा क्लियर देखने को मिल जाती है, क्योंकि आपको बड़ी जगह मिल जाती है इन्फॉर्मेशन डिस्प्ले करने के लिए। यहाँ पे भी तीन राइडिंग रोड आपको देखने को मिल जाते हैं। ये बटन है, यहाँ देखो ऑफ रोड मोड लिखा हुआ है, इसके अलावा रोड मोड हो गया और ये आपका Urban मोड बगल में आपका आ जाता है, Rain मोड है। तो यहाँ रोड, Rain और ऑफ रोड मोड मोड देखने को मिल जाते हैं। यहाँ पे आपको टर्न बाय टर्न नेविगेशन भी देखने को मिल जाता है। एक बार मैं फिर दिखा देता हूँ, जब ऑन करते हैं ना तो ये देखो ये जो व्हील चक्र आपको दिख रहा है, तो यहाँ पे आप ब्लूटूथ कनेक्टिविटी के साथ टर्न बाय टर्न नेविगेशन भी देखने को मिल जाता है। ब्लूटूथ कनेक्टिविटी Apache में भी है, बट वहाँ पे टर्न बाय टर्न नेविगेशन देखने को नहीं मिलता है। ये ऊपर आपका rpm मीटर हो गया, यहाँ पे स्पीडोमीटर हो गया, फ्यूल गेज हो गया, गियर हो गया। तो इन्फॉर्मेशन ऑलमोस्ट दोनों ही में काफ़ी ज़्यादा अच्छी देखने को मिल जाती है। हैंडल बार यहाँ पे आपको ट्यूबलर हैंडल बार मिल जाता है, लेकिन थोड़ा सा ज़्यादा कमिटेड है राइडिंग की तरफ, थोड़ा सा एग्रेसिव लगता है देखने में। अगर मैं एक बार बैठ के आपको दिखाता हूँ तो बिल्कुल स्ट्रेट में नहीं बैठ सकता, थोड़ा सा आगे मैं झुका हुआ हूँ, बहुत आ, मतलब बहुत हल्का सा आगे की तरफ झुका हुआ हूँ, बट थोड़ा सा बाइक के साथ ज़्यादा कनेक्शन फील्ड होता है। बहुत लंबे लंबे टूर में ये चीज़ हल्की सी प्रॉब्लम दे सकती है, बट स्टिल स्टैंड काफ़ी अच्छा है तो ज़्यादा प्रॉब्लम नहीं बनने वाली। बट सिटी में ये आपको क्या है, एक ज़्यादा बेटर हैंडलिंग देगी। इसके अलावा यहाँ इस साइड में आपका जो ब्रेक है, ये आपका सिंगल उसमें आता है, यहाँ पे ऐसा कोई एडजस्टेबिलिटी का ऑप्शन नहीं दे रखा है। और ये आपका थ्रोटल रिस्पॉन्स हो गया, ये आपका इंजन ऑन ऑफ का स्विच हो गया। इसके अलावा यहाँ पे आपका ये लाइट का स्विच है, इससे क्या होता है जो आपकी पायलट लाइट है, जो पायलट लाइट के नीचे जो आपके मतलब प्रोजेक्टर लाइट्स है उनको बंद कर सकते हो। यहाँ करोगे तो प्रोजेक्टर बंद रहेगा, यहाँ पे करोगे तो प्रोजेक्टर ऑन हो जाएगा। इसके अलावा ये आपका इलेक्ट्रिक स्टार्ट हो गया। इस तरह में अगर आपको ले चलता हूँ तो यहाँ पे आपका ये आपका मीटर का जो है जिससे आपके मोड चेंज होते हैं वो हो गया, ये आपका इंडिकेटर हो गया, ये आपका हॉर्न हो गया, और यहाँ पे ये आपका हाई बीम, लो बीम और ये पास का स्विच हो गया। इसके अलावा ये क्लच है, ये भी सिंगल उसमें है, ऐसा कोई एडजस्टेबिलिटी का ऑप्शन नहीं देखने को मिलता है। एक चीज़ मिसिंग है यहाँ पे कि यहाँ पे आपको हज़ार लाइट देखने को नहीं मिल जाती, वो भी ऐड कर लेते तो बहुत ज़्यादा अच्छा हो जाता। Apache की तरफ ले चलता हूँ तो यहाँ पे आपको देखने को मिल जाता है clip on handle bar, but ये आपके जो एन है उससे ज़्यादा अपराइट है। इसमें मुझे उतना ज़्यादा नहीं झुकना पड़ता। देखो मैं स्ट्रेट बैठा हूँ, ऐसा बैठ सकता हूँ। एन में थोड़ा सा यहाँ तक था, यहाँ पे ऐसे स्ट्रेट बैठा हूँ, एन में थोड़ी सी पोजीशन ऐसी थी, तो ये एन से ज़्यादा आपको कंफर्ट रहेगा। लेकिन सिटी में जो कमांडिंग पोजीशन है वो एन में ज़्यादा आपको अच्छी मिल जाती है। यहाँ पे भी ब्रेक और जो क्लच है वो सिंगल मेटल में है, एल्युमिनियम में कोई एडजस्टेबिलिटी का ऑप्शन नहीं है। सेम इस तरफ आपका इंजन ऑन ऑफ का स्विच हो गया, ये आपका थ्रोटल हो गया, ये आपका इलेक्ट्रिक स्टार्ट होगा। यहाँ पे मोड का स्विच दे रखा है और ये आपका मास्टर सिलेंडर। इसके अलावा अगर आप लेफ्ट साइड में करेंगे तो ये आपका क्लच का हो गया, यहाँ पे आपका हाई बीम लो बीम का हो गया, इधर पास का स्विच है, ये आपका आई का स्विच एक दे रखा है, ये आपका इंडिकेटर का स्विच रखा है, ये हॉर्न का स्विच रखा है। तो स्विचिंग दोनों ऑलमोस्ट बाइक्स में सेम ही है। यहाँ पे भी आपको जो हज़ार्ड लाइट है वो नहीं मिलती। मुझे लगता है आजकल के जो मैन्युफैक्चरर है वो हज़ार्ड लाइट को जो है वो ऑलमोस्ट सारी बाइकों में डाल रहे हैं, तो इनमें भी अपग्रेड दे दे भाई, हज़ार लाइट दे दे। फर्जी में बाहर से इंस्टॉल कराना पड़ता है, वो कपलर वपलर जोड़ना पड़ता है, मन में एक टेंशन रहती है कि भाई ऐसा ना हो कुछ शॉर्ट सर्किट हो जाए, कोई प्रॉब्लम आ जाए, तो वो सारी चीज़ें हैं। सीट यहाँ पे सिंगल सीट देखने को मिल जाती है, काफ़ी लंबी सीट है, काफ़ी ज़्यादा कंफर्टेबल है। और ये यहाँ पे रेड कलर की स्टिचिंग देखने को मिल जाती है, जैसा कि ये रेसिंग एडिशन है। और यहाँ पे आर टी आर वन सिक्सटी का लोगो, यहाँ पे इंडिया का ट्राई कलर। इसके अलावा में देखो यहाँ पे ये रेसिंग एडिशन लिखा हुआ आ रहा है और ये आपका डुअल कलर मिल जाता है, यहाँ पे रेड कलर मिल जाता है, इस साइड में भी थोड़ा सा रेड कलर मिल जाता है स्टेकरिंग। और ये पीछे तक आपका गया हुआ है रेड कलर, यहाँ पे देखोगे तो यहाँ पे भी ये रेड कलर देखने को मिल जाता है। यहाँ पे आपका ग्रैबल हैंडल देखने को मिल जाता है। और नीचे साइड में देखोगे तो यहाँ पे भी फ्रंट के जो एलॉयज़ हैं ये आपके रेड है, पीछे के एलॉयज़ जो हैं वो भी आपके रेड है। तो ये थोड़ा सा कहीं ना कहीं रेसिंग एडिशन जो है थोड़ा सा आपको बेटर लुक देता है, ऐसा लगता है कि हाँ बाइक थोड़ी सी ज़्यादा आपकी प्रीमियम है। सीट जो है अच्छी है, लंबी सीट है, पिलियन के लिए और राइडर के लिए दोनों के लिए अच्छा खासा स्पेस है। सीट हाइट की बात कर लूँ तो 790 mm के आसपास की सीट हाइट है। और जैसा कि मैंने आपको बोला कि 800 के नीचे की सीट हाइट इंडियन राइडर्स के लिए काफ़ी ज़्यादा वर्सेटाइल है, क्योंकि पाँच फुट, पाँच फुट तीन इंच, पाँच फुट चार इंच, पाँच फुट सात इंच वाले हर कोई इजीली इसको कैरी कर सकता है, चला सकता है। ग्राउंड क्लियरेंस काफ़ी ज़्यादा अच्छी मिलती है, वन एट्टी एम एम की ग्राउंड क्लियरेंस मिलती है। गाँव वाँव में अगर आप चला रहे हो, बड़े बड़े हडल लगे हुए हैं रोडों पर, तो वहाँ पर भी आपको ज़्यादा प्रॉब्लम नहीं फेस होने वाली है। वहीं पे अगर मैं आपको एन की तरफ ले चलता हूँ तो यहाँ पे आपको स्प्लिट सीट देखने को मिल जाती है। ये भी काफ़ी ज़्यादा कंफर्टेबल है और अच्छा खासा स्पेस आपको राइडर के लिए भी मिल जाता है, पिलियन के लिए भी देखने मिल जाता है। ये आपका ग्रैबड हैंडल जो है ये भी काफ़ी ज़्यादा स्ट्रॉन्ग है। यहाँ पे जो सीट हाइट है ये आपकी सेवन नाइन्टी फाइव एम एम है, तो फाइव एम एम का डिफरेंस है भाई, ज़्यादा आपको पता नहीं चलेगा। बट हाँ, जब आप बैठते हो तो थोड़ी सी बड़ी ये बाइक आपको पता चलती है, बट स्टिल आप किसी भी हाइट के हो, पाँच पाँच हो, पाँच चार हो, इजली इस बाइक को मैनेज कर ले जाओगे। यहाँ पे जो ग्राउंड क्लियरेंस है वो Apache से थोड़ी सी कम है, 165 mm है। बट जैसा मैंने बोला कि 160 के ऊपर की कोई भी बाइक ईजिली आप इंडिया के लिए खरीद सकते हो, आपको किसी भी हडल में कोई प्रॉब्लम नहीं देने वाली। अब जाहिर सी बात है पाँच छः ईंटें जोड़ के कोई बीच में रोड के बीच में बना देता है तो वहाँ पे प्रॉब्लम आ सकती है, बट नॉर्मल जो हडल आपको स्पीड ब्रेकर्स मिलते हैं उसमें ये बाइक ईजिली निकल जाएगी, कोई प्रॉब्लम नहीं आने वाली है।
अब ले चलते हैं आपको थोड़ा सा पीछे की तरफ में। तो यहाँ पे पीछे जो है ये भी आपका 17 इंच का एलॉय देखने को मिल जाता है। और पीछे के जो आपके Disc brake है ये आपके टू थर्टी एम एम के देखने को मिल जाते हैं। और यहाँ पे भी प्रॉपर Disc brake है और डुअल चैनल एबीएस देखने को मिल जाता है। ये एक अच्छी चीज़ है कि यहाँ पे आपको डुअल चैनल एबीएस मिल जाता है। और पीछे के जो टायर है ये आपके 130 सेगमेंट के हैं, तो अच्छे खासे ब्रॉड टायर देखने को मिल जाते हैं। अब मैं आपको ले चलता हूँ Apache की तरफ। तो यहाँ पे क्या है कि पीछे की तरफ आपको Disc brake तो देखने को मिल जाता है, ये आपका 200 एम एम का है, पेटल Disc brake है, बट हाँ एन से अगर कंपेयर करोगे तो थोड़ा सा छोटा Disc brake है। और यहाँ पे सिंगल चैनल था, जैसा कि बताया था कि सुपर मोटो वाला एबीएस लगा हुआ है, तो पीछे आपको एबीएस देखने को नहीं मिलता, सिंगल चैनल एबीएस है। इसके अलावा पीछे का जो टायर है, एक बार मैं पढ़ लेता हूँ कहाँ लिखा हुआ है ये, तो इस साइड में आगे देखता हूँ। तो ये 120 सेगमेंट के टायर यहाँ पे लिखे हुए हैं। ये आप दिखाओगे तो ये देखो दिख रहा है। तो यहाँ पे टायर है थोड़े से ज़्यादा नैरो है, वहाँ पे आपको एन में 130 सेगमेंट के मिल जाते हैं, यहाँ पे 120 सेगमेंट के मिल जाते हैं। तो कहीं ना कहीं एन के जो टायर्स हैं वो थोड़े से ब्रॉड मिलते हैं, तो कहीं ना कहीं अच्छी ग्रिपिंग करेंगे और आपको बड़े प्रोफाइल के टायर लगाने ज़्यादा ईजी हो जाएंगे। पीछे की तरफ अगर मैं यहाँ पर ले चलूँ तो यहाँ पर जो टेल लाइट है ये भी पूरी एलईडी वाली है, सेम जो पल्सर वाला स्टाइल है, डुअल टेल लाइट यहाँ पे मिलती है स्प्लिट वाली, वो आपको देखने को मिल जाती है। और इंडिकेटर्स जो हैं वो आपको एलईडी देखने को मिल जाते हैं। और यहाँ पे आपका ये भी लगा हुआ है टायर हगर, तो कीचड़ में भी आपको कोई ज़्यादा प्रॉब्लम नहीं वाली। जैसा कि पता कि बारिश आ चुकी है, मानसून आ चुकी है, तो यहाँ पे कीचड़ बहुत आता है भाई। यहाँ पे क्या है कि टेल टाइडी जो है थोड़ी सी पतली है, तो कहीं ना कहीं थोड़ा सा ऊपर कीचड़ आएगा क्योंकि यहाँ पे भी गैप है, बट स्टिल पतले टायर है, उतना ज़्यादा कीचड़ नहीं आने वाला। यहाँ पे जो बैकलाइट है आपकी, ये आपकी एलईडी देख रखी है, बट सेम जो इंडिकेटर्स हैं ये आपके हेलोजन दे रखे हैं। तो मुझे लगता है Apache में भी भाई एलईडी इंडिकेटर्स लगा देने चाहिए, सारी बाइक्स में आपका एलईडी यूज़ हो रहा है। यहाँ पे जो एग्जॉस्ट है ये आपका साइड माउंटेड एग्जॉस्ट दे रखा है। एक बार मैं आपको आवाज़ सुना देता हूँ कैसा है। तो गाड़ी स्टार्ट कर देता हूँ और हमेशा की तरह मैंने हॉर्न दबा दिया, तो वन टच स्टार्ट है भाई, इजीली स्टार्ट हो जाती है। तो ये आपकी Apache का साउंड है। एक बार N160 का साउंड मैं आपको सुना देता हूँ और यहाँ भी बाइक स्टार्ट कर देते हैं। तो जैसा कि मुझे लग रहा है कि N160 का साउंड थोड़ा सा ज़्यादा लाउड है, थोड़ा सा ज़्यादा बेसी है। यहाँ पे आपको अंडर बेली एग्जॉस्ट देखने को मिल जाता है। तो आप मुझे बताइएगा आपको कौन सी बाइक का एग्जॉस्ट साउंड ज़्यादा अच्छा लगता है। तो ऑलमोस्ट सारी चीज़ें मैं कवर कर चुका हूँ। एक चीज़ और है कि Apache में पीछे की तरफ अगर आप आओगे तो यहाँ पे जो कन्वेंशनल आपको इन्वर्टेड सस्पेंशन मिल जाते थे गैस वाले, वो यहाँ पे देखने को मिल जाते हैं। तो इसकी वेट कैरिंग जो कैपेसिटी है तो ये वो ज़्यादा होती है, बट स्टेबिलिटी जो होती है वो उतनी अच्छी नहीं, स्टाइलिश उतनी ज़्यादा नहीं दिखते। वहीं पे एन में अगर आप देखोगे तो यहाँ पे पीछे प्रॉपर जो आपके यूएसडी सस्पेंशन आते हैं नाइट्रॉक्स वाले, सेवन स्टेप एडजस्टेबल, वो यहाँ पे देखने को मिल जाते हैं। तो देखने में कहीं ना कहीं बाइक ज़्यादा स्पोर्टी दिख जाती है। तो अब एक बार कर लेते हैं कंक्लूजन की बात। तो भाई सिंपल सी चीज़ है कि अगर आप Apache बाय करते हो तो आपको बारह हज़ार रुपये के आसपास सस्ती मिलने वाली है। अगर आप N one sixty बाय करते हो तो आपको बारह हज़ार रुपये महंगी मिलने वाली है। बट N one sixty में आपको कुछ चीज़ें एक्स्ट्रा मिल रही हैं, जैसे टायर जो है थोड़े से वाइड मिल जा रहे हैं, मीटर का साइज़ थोड़ा सा बड़ा मिल जा रहा है, यूएसडी सस्पेंशन आपको देखने को मिल जा रहे हैं और डुअल चैनल एबीएस देखने को मिल जाता है। तो इन सारी चीज़ों की अगर आप कॉस्ट देखते हो तो बारह हज़ार रुपये से काफ़ी ज़्यादा कॉस्ट आने वाली है और इंडिकेटर्स भी एलईडी देखने को मिल जा रहे हैं। तो ये सारी चीज़ें तो अपने प्राइस को जो एक्स्ट्रा चार्ज कर रही है जस्टिफाई कर रही है। बट आपको कौन सी बाइक लेनी चाहिए, तो मेरे हिसाब से इन केस अगर आप थोड़े से विलेज एरिया साइड में रहते हो और आपको काम के लिए ज़्यादा बाइक यूज़ करनी है तो वहाँ पे आप Apache ले सकते हो, क्योंकि पीछे के सस्पेंशन काफ़ी ज़्यादा स्ट्रॉन्ग है, आपके इन्वर्टेड जो दोनों साइड के होते हैं स्प्रिंग वाले वो सस्पेंशन यूज़ कर रहे हैं, तो वेट कैरिंग कैपेसिटी इसकी काफ़ी ज़्यादा अच्छी है। इसके अलावा अगर आपको ओल्ड क्लासिक लुक पसंद है तो यहाँ पे सेम लुक आपको देखने को मिल जाता है, थोड़ी सी ज़्यादा रिलायबल बाइक देखने को मिल जाती है। वहीं पर अगर आप इनकेस आपको थोड़ी सी एडवांस बाइक चाहिए तो देखने में ज़्यादा स्पोर्टी हो, इनकेस को आप कहीं से जा रहे हो तो लोग आप चाहते हो कि हाँ आपकी बाइक को रुक के थोड़ी देर देखें और बोले हाँ भाई कौन सी बाइक है, काफ़ी ज़्यादा औसम दिख रही है, तो लुक्स के मामले में कहीं ना कहीं Apache को ईजिली बीट कर देती है, क्योंकि ज़्यादा फ्यूचरिस्टिक लुक है। आगे के जो डी आर एल से काफ़ी ज़्यादा सेक्सी लगते हैं, प्रोजेक्टर हेडलाइट ज़्यादा अच्छी लगती है, यूएसडी गोल्डन कलर के ज़्यादा अच्छे लगते हैं। साथ ही आपको एक ज़्यादा रिफाइंड इंजन देखने को मिल जाता है। अभी भी ये नई बाइक है, दो ढाई साल तीन साल से ज़्यादा नहीं हुआ है इसको लॉन्च हुए, तो इंजन का जो है रिलायबिलिटी का लॉन्ग टाइम इशू जो है वो अभी नहीं, मैं नहीं बता पाऊंगा, बट स्टिल बजाज की बाइक है तो आपको सर्विस सेंटर इजीली मिल जाते हैं, उतनी प्रॉब्लम नहीं है। तो आप लोग मुझे बताइएगा कि इन दोनों में से आपको कौन सी बाइक ज़्यादा पसंद आई, और सोशल मीडिया हैंडल मेरा यहाँ डिस्प्ले हो रहा है, I am dot solo traveller, वहाँ पे मेरे साथ कनेक्ट कर सकते हो। इसी के साथ ride hard ride safe, this is Ram solo traveller signing off, keep being awesome.